हाय aquarius, और आपकी monthlypredictions में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे सितंबर का महीना आपके लिए कैसा रहने वाला है और आप इस महीने आपकी हेल्थ, वेल्थ, रिलेशनशिप, करियर, आपका मनी और साथ में आपके आपके लाइफ में बेबी बर्थ या उसके लिए क्या होने वाला है। उसके साथ में मैं बात करने वाली हूँ सोल ग्रोथ क्या है आपकी इस मंथ में, तो क्या चीज़ें हैं जो आपको अपने सोल पाथ में बढ़ने में मदद करेंगी, सोल पर्पज़ में बढ़ने में मदद करेंगी। उसके साथ में क्या एक चीज़ है जिसको आपको पूरे महीने में ध्यान रखना है और उसके साथ में अगर आप ये कार्ड्स की एडवाइजेस फॉलो करते हो जो आपको एडवाइस देता है मेंटल एक्सरसाइज से रिलेटेड, जो चक्रा से रिलेटेड और बाकी भी जनरल एडवाइजेस जो आपको कार्ड्स देते हैं, अगर आप उनको फॉलो करते हो तो आपकी लाइफ में क्या चेंजेस जो हैं उसकी वजह से आ सकते हैं। तो सबसे पहले आ, मैं आपको बताना चाहती हूँ कि ये जो मंथ है ये इंट्यूटिवली डेवलप होने के लिए बहुत स्ट्रांग मंथ है आपके लिए। आपकी इंट्यूशन बहुत हाई रहेगी। दूसरा, आपके हार्मोन्स में बहुत चेंज आ सकता है, तो इसलिए मुझे ऐसा लग रहा है बेबी बर्थ या प्रेगनेंसी इस महीने में बहुत ज़्यादा पॉसिबल है। तीसरा, मुझे ऐसा लगता है कि आप अपनी पावर में आएंगे, आप अपनी अथॉरिटी में आएंगे, या आपकी लाइफ में कोई इंसान इस महीने आने वाला है जो आपकी लाइफ को बहुत बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस करेगा। और सिर्फ एक प्रिकॉशन जो इस महीने में आपको बोलूँगी वो ये है कि आपने इस महीने बिल्कुल भी अपने आप को नेगेटिव या स्टक फील होने नहीं देना है। आपने अपना ध्यान रखना है, अपनी प्रायोरिटीज़ क्लियर रखनी है, अपना फोकस एक टाइम पे एक चीज़ पे रखना है और अपनी प्रायोरिटीज़ क्लियर रखनी है। डाउट में नहीं आना है चीज़ों को लेकर, क्योंकि इस महीने कहीं ना कहीं seven of cup, seven of swords मुझे दिखाई दे रहा है और उसमें मुझे ऐसा लग रहा है कि अगर आप चीज़ों को लेकर डाउट में आओगे तो लोग आपके डाउट का फ़ायदा उठा सकते हैं, कोई ना कोई आपको मिसगाइड कर सकता है, कोई किसी तरह का आपका फ़ायदा उठा सकता है, कोई किसी तरह से आपके इमोशंस से खेल सकता है। तो इसलिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि आप इस महीने अपने आप को, अपनी थॉट्स को बिल्कुल क्लियर रखें और अपने पाथ पे आगे बढ़ते रहें। बहुत ज़्यादा ज़रूरी रहेगा इस महीने। और कोई भी बर्डन जो है, मतलब कोई भी इंसान आपके लाइफ में आता है, अगर आपको पहले इंट्यूशन आपकी बोलती है कि ये सही नहीं है इंसान या ये मेरे पे बर्डन बन सकता है, तो उस बर्डन को लेकर आगे ना चलें। आपका कोई भी बर्डन जो है उसको छोड़ के आगे बढ़ें, ये आपने इस महीने ध्यान रखना है। सबसे पहले बात करते हैं रिलेशनशिप्स की। रिलेशनशिप्स में मुझे ऐसा लगता है कार्मिक है इस महीने कि आपकी लाइफ में कोई इंसान आएगा, और अगर कोई इंसान आपकी लाइफ में आता है तो एक पॉसिबिलिटी मुझे ये लग रही है कि बिकॉज ये कार्मिक है, आपके इमोशंस जो हैं वो बहुत अप डाउन होने वाले हैं, आपके माइंड में बहुत सारी थॉट्स आने वाली हैं और by end of the month आप अपनी पावर में आओगे। By end of the month आपको क्लैरिटी होगी, by end of the month कोई ऐसी चीज़ें आपको रिवील होंगी जो आपको उस इंसान के बारे में नहीं पता थी, और उसके बाद आप अपना डिसीजन जो है अच्छे से ले पाओगे। लेकिन ये जो भी इंसान होगा, क्योंकि हेरोफेंट है और क्योंकि किंग ऑफ सोर्ड्स है, तो मुझे ऐसा लगता है कि जो भी इंसान होगा ये थोड़ा डोमिनेटिंग होगा, ये थोड़ा अपने हिसाब से चीज़ें कराने वाला होगा, अपने हिसाब से चीज़ें बताने वाला होगा, और आपको कहीं ना कहीं क्योंकि कार्मिक है, कहीं ना कहीं क्योंकि इसमें व्हील ऑफ फॉर्चून आ रहा है साथ में, तो कहीं ना कहीं ये कार्मिक रिलेशन है जिसका हील होना ज़रूरी है और ये कार्मिक रिलेशनशिप है जो आपकी लाइफ में आएगा। अपने आप को बैलेंस रखिए और अगर जब तक आपको इस इंसान के बारे में सब कुछ पता ना लगे, सारी क्लैरिटी ना हो, इस रिलेशनशिप को आगे नहीं लेके जाना है, तो आपने इस चीज़ का ध्यान रखना है। अगर आप ऑलरेडी रिलेशनशिप में हो तो आपके रिलेशनशिप जो है उसमें कुछ थोड़ा सा इमोशनल अप डाउन आ सकता है। दो थ्री ऑफ कप्स है तो मुझे ऐसा लगता है कि देयर इज़ अ पॉसिबिलिटी कि अगर आप ऑलरेडी मैरिड हो तो प्रेगनेंसी हो सकती है या बेबी बर्थ हो सकता है। तो किस तरह की कोई चेंज आपके रिलेशनशिप में आएगी और विद दैट चेंज क्योंकि आपके हार्मोन्स बहुत अप डाउन होंगे तो उस अप डाउन के कारण आप थोड़ा सा स्टक फील कर सकते हो, थोड़ा सा नेगेटिव फील कर सकते हो, थोड़ा सा डिप्रेस्ड फील कर सकते हो। आपको कहीं लग सकता है कि मैं आगे कैसे बढ़ूंगी, मेरी लाइफ में बहुत सारी चीज़ें हैं, शेडो बहुत है, आ, मैं कैसे इन चीज़ों को डील करूंगी, मैं अपने पाथ पे आगे कैसे बढ़ूंगा या बढ़ूंगी, मैं अपने ग्रोथ पे आगे कैसे बढ़ूंगा या बढ़ूंगी। तो उन सारी चीज़ों को लेकर आपके माइंड में ना कुछ थॉट्स आ सकती हैं। तो इस महीने अपने आप को बैलेंस रखिए, बहुत ज़रूरी है। अपने पावर में रहिए, बहुत ज़रूरी है कि आप अपनी अथॉरिटी अपने पावर में है, क्योंकि लाइक आई सेड कार्मिक है, व्हील ऑफ फॉर्चून है, कोई चीज़ें आपकी लाइफ में रिपीट होने वाली हैं, कोई चीज़ें आपकी लाइफ में वापस आने वाली हैं रिलेशनशिप पॉइंट ऑफ व्यू से। और बहुत ज़रूरी है कि आप अपने आप को स्ट्रांग रखिए, आप अपने आप को फर्म रखिए और आप जानिए कि आप किस तरफ बढ़ रहे हो। और कनेक्शन होगा आपका, डिवाइन के साथ कनेक्शन होगा, आपकी इंट्यूशन आपको सब कुछ बताएगी, लेकिन आपको उसको फॉलो करना ज़रूरी रहेगा। बात करें बेबी बर्थ की तो मैंने पहले ही बोल दिया बेबी बर्थ इस महीने में पॉसिबल है, बहुत स्ट्रांगली पॉसिबल है। और मुझे ऐसा लगता है कि प्रेगनेंसी के कारण आपको थोड़ा सा प्रॉब्लमेटिक लग सकता है। और साथ में कुछ लोग ऐसे भी हैं जो आपके अगर प्रेगनेंसी होती है, उसकी न्यूज़ ब्रेक होती है, उनको पता चलता है तो वो कुछ नेगेटिव चीज़ें जो है उनको करने की कोशिश कर सकते हैं, इसलिए आपके खिलाफ कुछ नेगेटिव बोल सकते हैं, कुछ नेगेटिव स्प्रेड कर सकते हैं। सेवन ऑफ सोर्ड है, पीठ के पीछे आपकी कुछ करने की कोशिश कर सकते हैं, लेकिन क्योंकि किंग ऑफ सोर्ड है, आप अपनी पावर में हो, हेरोफेंट है, डिवाइन हेल्प आपके साथ है, हाई प्रिस्टेस है एंड ऑफ द मंथ, तो डेफिनेटली आप अपनी पावर में हो, आप अपनी अथॉरिटी पावर को अगर पहचानोगे तो आप सब चीज़ों से डील कर सकते हो। बात करें आपके करियर की, करियर पॉइंट ऑफ व्यू से अगर जॉब नहीं है तो जॉब अपॉर्चुनिटी आएगी, लेकिन उस जॉब अपॉर्चुनिटी के आने में और आपके ज्वाइनिंग करने में थोड़ी सी डिले होगी बीच में। उस डिले के टाइम को आपने पॉजिटिवली लेना है। बस आपने इतना सा ध्यान रखना है कि अगर आपके पास जॉब नहीं है, जॉब अपॉर्चुनिटी आती है बीच में अगर कुछ डिले होता है तो नेगेटिव नहीं होना है, पॉजिटिवली लेना है, वो आपकी बेहतरी के लिए हो रहा है। और हो सकता है कि उस डिले के साथ, क्योंकि पेज और नाइट है, उस डिले के साथ आपका आपको कोई नई अपॉर्चुनिटी आ जाए और वहाँ पे आपका जो मनी पार्ट है वो ज़्यादा हो, तो आपको इस इस डिले से फ़ायदा होगा एंड ऑफ द डे। तो आपने इसको नेगेटिवली नहीं लेना है। अगर आप ऑलरेडी जॉब में हो इस महीने be in your power and साथ में हो सकता है कि आपको दूसरों को गाइड करना पड़े और साथ में दूसरों से गाइडेंस लेनी पड़े, दोनों ही तरह से वो काम जो है इस महीने आपका होगा। और इस सारे सिचुएशन में कहीं ना कहीं आपके प्रोजेक्ट्स में, आपकी चीज़ों में कहीं कुछ डिले हो सकता है, बट अल्टीमेटली वो डिले आपके बेनिफिट के लिए काम करेगा। और इसीलिए हो सकता है कि आप किसी ऐसे प्रोजेक्ट पे काम कर रहे हो जहाँ पे आपने पूरी तरह एनालाइज नहीं की हैं चीज़ें, जहाँ पे कुछ मिसिंग छूट गया है, जहाँ पे कुछ ऐसा है जिस पे आपने ध्यान नहीं दिया है, और इसीलिए वो डिले हो रहा है ताकि आपको वो टाइम मिले और आप उसको चेक कर सको, आप उसको क्लियर कर सको और आप क्लियर करके उसको आगे निकल सको। तो ये आपने ध्यान देना है कि इस महीने कोई ना कोई ऐसी चीज़ें होंगी जो आपके ध्यान से छूटेंगी, कुछ कुछ ना कुछ ऐसी चीज़ें होंगी, कुछ ना कुछ ऐसे सीक्रेट्स होंगे, कुछ ना कुछ ऐसी सिचुएशंस होंगी जो व्हील के, जो पर्दे के पीछे होंगी, जो बाद में वेल के पीछे होंगी, जो बाद में बाद में निकल के बाहर आएंगी। और अगर किसी भी चीज़ में डिले हो रहा है तो आपको एक तरह से वो एक इंट्यूटिव गाइडेंस मिल रही है कि लुक एट इट अगेन, दोबारा से देखो, कुछ ऐसा तो नहीं है जो आप मिस कर रहे हो। ट्रैवल की पॉसिबिलिटी मुझे लग रही है नाइट ऑफ पेंटिकल्स से, लेकिन उसके साथ में क्योंकि मून है तो मैं बोलूँगी कि ट्रैवल आता है तो केयरफुल होकर ट्रैवल कीजिए, Uh, क्योंकि एट ऑफ सोर्ड्स भी है, सेवन ऑफ कप्स भी है, सेवन ऑफ सोर्ड्स भी है, तो थोड़ा सा इस महीने आपने अपना ध्यान रखना है, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी रहेगा आपके लिए with regards to travel, with regards to things that you are doing. तो अगर अगर किसी तरह की ग्रोथ आपकी लाइफ में आती आने की आप एक्सपेक्टेशन कर रहे हो, थोड़ी सी डिले है, लेकिन डिले के बाद जो ग्रोथ होगी आपके लिए बहुत बेनिफिट की होगी, इसलिए इस डिले को लेकर नेगेटिव नहीं होना है आपने, बस इतना सा ध्यान रखना है। इस महीने मून की साइकिल का बहुत ध्यान रखें। जब फुल मून हो तो या नो मून हो तो कोई डिसीजन ना लें, अपने आप को ज़्यादा पॉजिटिव रखें, अपने आप को लोगों के साथ कनेक्टेड रखें, अकेले ना रहें, इसका आपने थोड़ा सा ध्यान रखना है इस महीने। बात करें आपके हेल्थ की, हेल्थ के पर्सपेक्टिव से ये महीना आ, मुझे ऐसा लगता है कि इमोशनल हेल्थ जो है that is going to be more important this month, क्योंकि फिजिकल हेल्थ में मुझे इतना मेजर नहीं कुछ दिखाई दे रहा है। दो हार्मोनल चेंजेस मुझे दिख रहे हैं, लेकिन ज़्यादातर लोगों में वो प्रेगनेंसी की वजह से हो सकते हैं या अदरवाइज इमोशंस की वजह से हो सकते हैं। इमोशनल हेल्थ का इस महीने बहुत ध्यान रखें, अपने माइंड में बहुत ज़्यादा ना सोचें, बहुत सारी चीज़ों पे अपनी एनर्जी लगाने की कोशिश ना करें और आ, क्या नेगेटिव है या कहाँ रास्ता नहीं है उसके बारे में बिल्कुल ना सोचें, और अपने आप को बिल्कुल ऐसा ब्लाइंड फोल्डेड ना फील करें कि मैं फंस गई हूँ, मैं फंस गया हूँ, मुझे पता नहीं है किधर जाना है, मुझे पता नहीं है लाइफ में क्या हो रहा है, क्योंकि अल्टीमेटली सारी सिचुएशन जो है वो आपको अपनी पावर में ले जाने के लिए हो रही है, सारी सिचुएशन जो है डिवाइन है, गाइडेड है और अल्टीमेटली आपको बेनिफिट ही देगी। तो इसलिए अपने आप को बैलेंस रखिए, बहुत ज़रूरी है। मनी के बारे में बात करूं तो इस महीने page of pentacle, knight of pentacle, money को लेकर वरी करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। um, सिर्फ ये है कि इधर उधर गलत चीज़ों पे इन्वेस्ट मत कीजिए, अपना पैसा जो है उसको संभाल के अच्छे से इन्वेस्ट कीजिए। दूसरा, अगर आपको किसी तरह से भी कोई गाइड कर रहा है, कोई चीज़ें बता रहा है यहाँ पैसे लगा दो बहुत अच्छा होगा, डबल हो जाएंगे, या किसी तरह के भी कोई ऐसे लालच में दे रहा है, लालच में डाल रहा है, तो उस पर विश्वास मत कीजिए, क्योंकि ये महीना जो है इसमें किसी ना तरह के थीफ कार्ड होता है, किस तरह का ऐसा कोई प्रॉब्लम या इस तरह का कोई फ्रॉड जो है वो हो सकता है। अपने पासवर्ड्स वगैरह सब कुछ बहुत केयरफुली रखिए। और अगर बाई चांस वन परसेंट इस महीने किसी तरह का मनी लॉस आपको होता है तो वो मनी आपका रिकवर हो जाएगा, तो आपको वो पैसा वापस आ जाएगा। तो नेगेटिव होने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है इस महीने। आपके सोल पाथ के लिए इस महीने कार्ड्स बहुत स्ट्रांग हैं आपके इंट्यूशन के लिए, क्योंकि मून है, हाई प्रिस्टेस है, हेरोफेंट है, व्हील ऑफ फॉर्च्यून है और सेवन ऑफ कप्स है। तो कहीं ना कहीं आपकी इंट्यूशन बहुत हाई रहने वाली है इस महीने। आपकी जो सोल ग्रोथ है वो डेफिनेटली होने वाली है और वो ग्रोथ जो है वो डेफिनेटली इज़ रिलेटेड टू कि आप अपने आप को, आप दूसरों को कितना सुनते हो, आपकी डिवाइन से आप कितना कनेक्ट करते हो। तो हो सकता है कि आपके माइंड में आप आपको कुछ विस्पर्स, कुछ आवाज़ें सुनाई दें, आप अपने माइंड में कुछ इंस्ट्रक्शन सुनो। हो सकता है कि आपके जो एंजल्स हैं, आपके जो गाइड्स हैं, हम सब के लिए होते हैं, वो आपसे कनेक्ट करने की कोशिश करें और वो सब तभी हो पाएगा जब आप अपने माइंड को 36 चीज़ों पे जो आपने लगाया है, अपनी ग्रोथ, अपना करियर, अपने फैमिली, अपना ये लेना है, अपना वो, उन सबसे हटा के एक्सेप्ट करोगे कि मेरी लाइफ में क्या चीज़ें हैं, मैं कैसे फ्लो के साथ आगे बढ़ रहा हूँ या बढ़ रही हूँ, और अपने आप को अलाउ करोगे थोड़ा सा मेडिटेट करके कि मैं रेडी हूँ चीज़ों को अपनी लाइफ में एक्सेप्ट करने के लिए, अपनी सोल ग्रोथ होने देने के लिए, तो वो चीज़ें आपके लिए अच्छे से वर्क करेंगी। तो आपकी सोल ग्रोथ जो है वो बहुत अच्छी होगी और हो सकता है by end of the month आप या तो किसी अकल्ट साइंस की तरफ अट्रैक्टेड हों और उसमें से कोई चीज़ टैरो रीडिंग या कोई भी ऐसी चीज़ जो है उसको आगे लेके जाओ, उसको अपना ग्रोथ बनाओ, और या हो सकता है कि आप किसी ऐसी चीज़ के साथ रिलीजियस या ओनली स्पिरिचुअल किसी ऐसी चीज़ के साथ, किसी ऐसे गाइड के साथ कनेक्ट हों जो आपको आगे फ़ायदा दे और आपके ग्रोथ पे आगे लेके जाए। लेकिन वो होगा तभी जब अपने माइंड को आप जिन जो जो वर्ल्डली चीज़ों पे अपने माइंड को चौबीस घंटे आप इन्वॉल्व करके रखते हो, वहाँ से अपने माइंड को हटाओगे। अब mental exercise of the month, mental exercise of the month आपकी नंबर सिक्स ऑफ सोर्ड्स और बर्डन कार्ड आया है। और बर्डन कार्ड इसलिए आया है क्योंकि अगर मैं आपके कार्ड्स देखूँ तो ऐसा लगता है कि बहुत सारी चीज़ें आप सोच रहे हो। आप अगर आप प्रेग्नेंट हो तो आप सोच रहे हो कि अब मेरी जॉब का क्या होगा, मेरे करियर का क्या होगा, मैं किस तरह से बैलेंस करूँगी, आसपास के लोग क्या होंगे, कहीं कोई कोई गलत चीज़, कोई नेगेटिव चीज़, क्योंकि मून कार्ड कहीं ना कहीं नेगेटिव एनर्जी, शेडो एनर्जी का भी होता है, कहीं कोई कुछ ऐसा ना कर दे, कहीं कोई कुछ प्रॉब्लमेटिक ना कर दे। आपके माइंड में बहुत सारे थॉट्स हैं। अगर जॉब नहीं है तो थॉट्स हैं, जॉब है तो किन किन लोगों को लेकर आप बर्डन हो, अपनी थॉट्स को लेकर, चीज़ों को लेकर, करियर को लेकर, कैसे लोग डील कर रहे हैं, बहुत सारी चीज़ों का बर्डन लेकर आप चल रहे हो। इट इज़ टाइम कि आप उस बर्डन को रिलीज़ कर दो। तो आपने अफर्म करना है कि मैं अपनी लाइफ से जितने भी भार, अननेसेसरली बर्डन जो हैं, जितने भी मैं लेके चल रही हूँ, मैं या चल रहा हूँ, मैं उनको सबको रिलीज़ करता हूँ या करती हूँ। अब मेरी लाइफ में मैं अपने आप को लेकर आगे बढ़ने के लिए तैयार हूँ और जो भी चीज़ें मेरे लिए अच्छी हैं, जो भी चीज़ें मेरे लिए पॉजिटिव हैं, उनको साथ में लेके बढ़-, बढ़ने के लिए तैयार हूँ। जो भी नेगेटिव सिचुएशंस, लोग, बर्डन्स, भार मेरी लाइफ में थे, वो जो भी मुझे सिखाने के लिए थे, मैं वो सीखने के लिए तैयार हूँ। मैं अपने एंजल्स गाइड के साथ कनेक्ट करने के लिए तैयार हूँ। वो सीख के मैं आगे बढ़ रहा हूँ या बढ़ रही हूँ और अब बर्डन सारे जो है मैं छोड़ती हूँ। तो अननेसेसरी कोई भी बर्डन अगर आपकी लाइफ में है तो उसको छोड़ दीजिए। चक्रा ऑफ द मंथ आपके लिए इस महीने है heart chakra, and very well, क्योंकि um, कहीं ना कहीं इंट्यूशन जो है वो हार्ट के साथ कनेक्ट करती है। आपका हार्ट ओपन होगा, आपकी इंट्यूशन ओपन होगी। हार्ट चक्र की मेडिटेशन ज़रूर कीजिए, चैनल पे वीडियो ऑलरेडी है। um, क्या एक चीज़ है जिसका आपको पूरे महीने ध्यान रखना है, तो कलर जो आपका कार्ड आया है वो आया है three of cup. Three of cup का कार्ड आया है, ये बेसिकली बताता है एक, आपने अपने इमोशंस का बहुत ध्यान रखना है। दूसरा, आप दूसरों के साथ जब कनेक्ट हो रहे हैं तो अपने, अम, अपने आप को ध्यान, अपने आप की प्रिकॉशंस जो आपको लेनी है उनका बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है, क्योंकि किसी तरह के इन्फेक्शन जो है वो भी मून कार्ड कई बार बताता है। तो इन्फेक्शन होने के चांसेस जो हैं, वाटर से इन्फेक्शन या लोगों से इन्फेक्शन, उसके चांसेस जो हैं वो इस इस मंथ में हो सकते हैं। तो आपने अगर कहीं पे भी आप लोगों के बीच में जा रहे हो तो अपना बहुत ध्यान रखो, बहुत केयरफुल रहो और पूरी प्रिकॉशंस लो। और इस महीने सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगे आपके लिए अपने इमोशंस और आपके आसपास के लोग, क्योंकि वही बर्डन्स हैं जिन्होंने आपको, जिनको आपको रिलीज़ करना है, वही चीज़ें हैं जो आपको इमोशनली बर्डन कर रही हैं। अपनी पावर में आइए, अपनी ग्रोथ को समझिए, अपने आप को समझिए, और जब आप उस चीज़ को समझेंगे तो सही लोग जो है वो आपके आसपास अपने आप आएंगे। तो इसका ध्यान रखिए। इस महीने क्या होगा जब आप ये सारी एडवाइजेस फॉलो करोगे? Nine of coins, nine of pentacle card होता है इंडिपेंडेंस का, ये कार्ड होता है पीस ऑफ माइंड का, ये कार्ड होता है अपनी पावर में आने का, ये कार्ड होता है स्लो लेकिन ग्रोथ होने का। और इसलिए अगर आप ये सारी चीज़ें करोगे, बर्डन को let go करोगे, अपनी इंट्यूशन को बेटर होने दोगे, ये कार्मिक साइकिल में जो भी इंसान या जो भी चेंज आपकी लाइफ में आ रहा है इसको पॉजिटिवली लोगे, जो भी चीज़ें आपको छोड़ के आगे बढ़ना है उनको छोड़ के आगे बढ़ोगे, अपने माइंड को बहुत ज़्यादा इंडल्ज नहीं करोगे ओवर थिंकिंग में, गलत लोगों के साथ कनेक्ट करने में, या आपके पीछे आपके लोग क्या बोल रहे हैं डजेंट मैटर, उसके उस पर ध्यान नहीं दोगे, शेडो एनर्जी से डरना बंद कर दोगे, तो आपकी लाइफ में ग्रोथ होगी। तो इसलिए इस महीने आपने ये ध्यान रखना है कि आपकी लाइफ में ग्रोथ के लिए ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। कलर ऑफ द मंथ आपके लिए ग्रीन, सिल्वर, इवन ब्लैक या ब्राउन्स जो है, इनकी कोई भी शेड्स अच्छी रहेंगी, लाइट ब्लू भी अच्छा रहेगा। तो ये सारे शेड्स आप अपनी लाइफ में जो है इन्वॉल्व कर सकते हो, इवन गोल्डन, ये सारे शेड्स आप अपनी लाइफ में इन्वॉल्व कर सकते हो। और अगर वीडियोस आपको अच्छी लग रही हैं तो लाइक बटन ज़रूर प्रेस कीजिए, वीडियो सर्चेबल होती हैं, दूसरे लोगों को मिलती हैं, वीडियोस को शेयर कीजिए सबके साथ जिनके लिए भी आप केयर करते हो, और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, फ्री है। और अगर आप अपनी पर्सनलाइज्ड टैरो रीडिंग कराना चाहते हैं तो फेसबुक लिंक के ज़रिए जो कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है या कमेंट सेक्शन के ज़रिए आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। आपको बोलना है, आपको रीडिंग करानी है, मैं आपको अपना नंबर शेयर करूंगी और हम इसको आगे लेके जाएंगे। आपकी फीडबैक और कमेंट्स बहुत इंपॉर्टेंट हैं, फीडबैक दीजिए, बताइए कैसे लग रही है आपको वीडियोस। अगर कुछ मैं मिस कर रही हूँ monthlypredictions में तो मुझे बताइए, मैं इंक्लूड करूँगी नेक्स्ट मंथ से। और चैनल पे बहुत सारी वीडियोज़ हैं पॉजिटिविटी के बारे में, लाइफ के बारे में बहुत सारी वीडियोज़ हैं। प्लेलिस्ट को थोड़ा सा सर्च कीजिए, अगर आपको टाइम मिलता है तो थोड़ा सा ब्राउज़ कीजिए चैनल को, आपको बहुत कुछ भी ऐसा मिल सकता है जो आपको बहुत बेनिफिट दे। और अ, मैं आपके साथ मिलूंगी नेक्स्ट मंथ की प्रेडिक्शंस के साथ। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, सेफ रहिए, प्रिकॉशंस रखिए, सोशल डिस्टेंसिंग फॉलो कीजिए और take care. Bye bye, thank you.